Hello friends, welcome to my YouTube channel. और इस वीडियो में हम एनालाइज करेंगे एक ब्लू चिप स्टॉक जो हमारे सीरीज चालू है स्टॉक एनालिसिस की। उस सीरीज में नेक्स्ट स्टॉक होगा हमारा Kotak Mahindra Bank. तो हमने लगभग दस स्टॉक ऑलरेडी नौ स्टॉक ऑलरेडी एनालाइज कर लिए, नहीं दस स्टॉक एनालाइज कर लिए हैं। हमने शुरू किया था मार्केट कैप वाइज, तो रिलायंस किया, उसके बाद में T C S, H D F C bank, Infosys, I C I C I bank, HAL, S B I, H D F C bank, Bajaj finance, Bharti Airtel. और अभी जो है तो ग्यारहवां नाम है Kotak Mahindra Bank, जिसका मार्केट कैप है तीन लाख सड़सठ हज़ार करोड़ का, तो three point six seven crore lakh का उसका मार्केट कैप है। और जिसका जब मैंने ये C S V file download की थी तब उसका भाव चालू था अठारह सौ इक्यावन। अभी देखते हैं उसका चार्ट और देखते हैं कि उसके पॉसिबल क्या टारगेट हो सकते हैं for this year, also for medium term and also for short term. तो चलो एनालाइज करते हैं Kotak Mahindra Bank को। तो लास्ट trading सेशन में Kotak Mahindra Bank जो है तो क्लोज हुआ है एटीन फिफ्टी सिक्स पे, लगभग sixty one rupees sixty two rupees gain के साथ थ्री पॉइंट फाइव परसेंट ऊपर बंद हुआ है। जो हमने फ्राइडे में मार्केट में रैली देखी उसमें पार्टिसिपेट किया कोटक बैंक ने और अच्छे खासी रिकवरी दिखाई। अभी देखते हैं मंथली चार्ट पे कैसे दिखता है चार्ट स्टॉक। तो स्टॉक मंथली चार्ट का मंथली चार्ट देखोगे स्टॉक का तो आप देख सकते हो कि स्टॉक जो है तो लगभग फ्लैट नेगेटिव क्लोज दे रहा है इस महीने। और हमने जो है तो नीचे के लेवल से अच्छे खासे रिकवरी देखा। रेंज बहुत छोटी इसकी, हमने हाई देखा था लगभग उन्नीस सौ पचास और लो था लगभग थर्टीन फिफ्टी फोर्टी का, तो लगभग दो सौ रुपये की रेंज थी महीने भर में। और पिछले महीने का जो रेंज था उसी रेंज में ये स्टॉक मूव करते रहा। तो यहाँ जो है तो इसने फॉल में पार्टिसिपेट नहीं किया एज कम्पेयर टू अदर, तो यहाँ थोड़ा सा रिजिलेंस दिखा रहा है। मगर मंथली चार्ट पे जो पिक्चर है वो वीक है स्टॉक के लिए। यहाँ मुझे लगता है कि ऊपर के लेवल पे जो है तो सेल करके चलना चाहिए। यहाँ स्टॉक जो है तो लॉन्ग टर्म करेक्शन में जा सकता है और नीचे जो है तो पंद्रह सौ रुपये के लेवल जो है तो टेस्ट कर सकते हैं। अगर डीपर फॉल आता है तो हम बारह सौ के लेवल भी देख सकते हैं स्टॉक में। तो पंद्रह सौ से लेकर बारह सौ का जो लेवल है वो एक्यूमुलेशन के लिए यूज़ करना चाहिए, जिन्हें लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करना है कम से कम तीन से पाँच सालों में। ये स्टॉक आपको कम से कम तीन से पाँच सालों में लगभग two x to three x return देने की क्षमता रखता है। आ, मे, आ, मेरा मानना रहेगा जिन्हें फ्रेश बाय करना है उन्हें पंद्रह सौ का वेट करना चाहिए और जिन्हें वैल्यू बाय करना है उनके लिए सलाह होगी कि बारह सौ का लेवल का वेट कीजिए। अगर Kotak Mahindra Bank बारह सौ के लेवल पे आता है तो आपको बिल्कुल एंटर करना चाहिए with a long term view, और उसके नीचे आपको एक्यूमुलेट एक्यूमुलेशन शुरू करना चाहिए। और आपको जो एंट्री करनी है वो थोड़े थोड़े क्वांटिटी लेते रहने हैं उस लेवल और उसके नीचे।
तो पंद्रह सौ पे जो रहेगा तो एक बेस्ट एंट्री रहेगी। और अगर आपको वैल्यू बाय करना है ये स्टॉक तो जो लेवल रहेगा मेरे हिसाब से वो रहेगा बारह सौ, और उसके नीचे ये स्टॉक जो है तो turn out to be a value buy. ऊपर जो है तो हम लगभग पच्चीस सौ रुपये तक के medium to longer term target expect कर सकते हैं। तो बारह सौ के लेवल पे अगर मिलता है तो पच्चीस सौ रुपये मतलब आपको टू एक्स गेन मिलेंगे इन लॉन्गर टर्म अगर उस लेवल पे मिलता है तो। और पंद्रह सौ से कैलकुलेट करोगे तो सेवेंटी सिक्सटी सेवेंटी परसेंट तो गेन आपको बिल्कुल उसमें मिल जाएंगे। अभी देखते हैं वीकली चार्ट। तो वीकली चार्ट पे जो है तो लास्ट टू वीक्स से ये जो स्टॉक है ये लगभग रेजिलेंस दिखा रहा है। हमने मार्केट में इतना फॉल देखा तो भी कोटक महिंद्रा बैंक ने उसमें पार्टिसिपेट नहीं किया। और यहाँ जो है तो यहाँ बुलिश पिक्चर दिखाई दे रहा है ऑन वीकली चार्ट। तो इस वीक जो है तो हम लगभग तीस रुपए के गेन के साथ बंद हुए वन पॉइंट सेवन परसेंट। और यहाँ स्टॉक जो है तो लगभग उन्नीस सौ अस्सी के लेवल को टच करने के लिए जा रहा है। तो मुझे लगता है कि अगले वीक में हम जो है तो नाइनटीन एटी का लेवल जो है तो टेस्ट कर सकते हैं। और यहाँ बुलिश पैटर्न दिखाई दे रहे हैं एज पर वीकली चार्ट। यहाँ नीचे जो सपोर्ट है वो सत्रह सौ चालीस का है, तो अगर सत्रह सौ चालीस टूट जाता है तो हम नीचे के लेवल फिर से जो है तो वो ट्रेंड करने लगेंगे नीचे के लेवल पे। और नीचे जो टारगेट्स रहेंगे वो रहेंगे इस साल के लिए अगर हम डाउन ट्रेंड कंटिन्यू करते थे। यहाँ वीक प्राइस पैटर्न भी वीक है, प्राइस पैटर्न बुलिश है, रिकवरी का प्राइस पैटर्न है, मगर इंडिकेटर वाइज जो है तो स्टॉक वीक लग रहा है। और यहाँ अगर ये ट्रेंड फिर से कंटिन्यू करता है, जो डाउन ट्रेंड या करेक्टिव ट्रेंड है, तो हम नीचे जो टारगेट दे इस साल एक्सपेक्ट कर सकते हैं वो है सोलह सौ पचास, उसके बाद में जो है तो पंद्रह सौ रुपये, और उसमें उसके बाद में लगभग बारह सौ पचास के अराउंड टारगेट आते हैं इस साल के लिए। और यहाँ मेजर जो एवरेजेस है तो यहाँ उसने हंड्रेड वीक का जो एवरेज है वहाँ कंटिन्यूस सपोर्ट ले रहा है ये स्टॉक, आप देख सकते हो। तो ये स्टॉक अगर ये सत्रह सौ चालीस के नीचे क्लोज होता है तो हम पंद्रह सौ पचास या पंद्रह सौ के लेवल बिल्कुल आने वाले कुछ हफ्तों में देखा दिखाई दे सकते हैं हमें। मगर यहाँ जो प्राइस पैटर्न है वो जो है तो रिकवरी साइड है, और हो सकता है कि नीचे जाने से पहले एक बार स्टॉक जो है तो नाइनटीन सेवेंटी से और एटी का जो लेवल है उसको टच कर सकता है स्टॉक। तो यहाँ जिन्हें रिस्क की ट्रेड लेना है उनके लिए सलाह रहेगी, या फिर जिनके पास ऑलरेडी लॉन्ग है नीचे के लेवल पे उस उनके लिए सलाह रहेगी कि आप सत्रह सौ चालीस के नीचे स्टॉप लॉस रखें और आपका जो टारगेट रहेगा वो उन्नीस सौ सत्तर उन्नीस सौ अस्सी का रहेगा अगले वीक के लिए, एक दो वीक के लिए। मगर जैसे हम सत्रह सौ चालीस के नीचे जाएंगे हम जो है तो एक लॉन्ग टर्म करेक्टिव ट्रेंड में घुस जाएंगे और नीचे के लेवल हमें जो है तो मोमेंटसली आते हुए देख सकते हैं in medium term, short to medium term में।
और जब तक ये उन्नीस सौ सत्तर अस्सी का लेवल क्रॉस नहीं करता तब तक जो है तो मुझे नहीं लगता कि ट्रेंड चेंज होगा। तो यहाँ जो है तो थोड़ा सा रेजिलेंस दिख रहा है, उतनी सेलिंग नहीं है एज कम्पेयर टू अदर्स, थोड़ा सा आउट परफॉर्मेंस है। मगर मार्केट अगर ज़्यादा फॉल आता है मार्केट में या फिर राउंड ऑफ सेल ऑफ आता है, मतलब सभी स्टॉक में सेल ऑफ आता है, तो ये भी स्टॉक जो है तो गिरने लगेगा और ये इंडेक्स का भी पार्ट है, तो उसकी वजह से भी इस पर प्रेशर आ सकता है। अभी देखते हैं डेली चार्ट। तो डेली चार्ट पे आप देख सकते हो कि ये जो है स्टॉक है एक रेंज में घूम रहा है। नीचे की जो सत्रह सौ पचास और ऊपर जो है तो उन्नीस सौ पचास, ये दो सौ रुपये की रेंज में लगभग दो तीन महीने से घूम रहा है। तो ये अच्छा खासा सपोर्ट है। और आपने देखा भी कि सत्रह सौ चालीस जो है तो उसका हंड्रेड वीक का एवरेज है, इसकी वजह से वो टूट नहीं रहा है। तो ये करंटली स्टॉक जो है तो रेंज बाउंड लगता है, तो इसको रेंज बाउंड वैसे तरीके से खेलना चाहिए। अगर आपको शॉर्ट जाना है तो सत्रह सौ चालीस के नीचे ही जाइए, उसके नीचे ही आपको अच्छा खासा मोमेंटम और अच्छा खासा फॉल देखने को मिलेगा। अभी डेली चार्ट पे जो है तो स्टॉक बुलिश दिख रहा है, इंडिकेटर वाइज भी और प्राइस पैटर्न वाइज भी। तो यहाँ हम जो है तो जैसे हमने वीकली चार्ट पे देखा तो उन्नीस सौ सत्तर उन्नीस सौ अस्सी के लेवल जो है तो अगले कुछ दिनों में एक्सपेक्ट कर सकते हैं। यहाँ अगर आपको लॉन्ग जाना है तो मेरी सलाह रहेगी कि आपको बाय करना है ये स्टॉक लगभग अठारह सौ बीस अठारह सौ के अराउंड। आपका जो स्टॉप लॉस रहेगा वो सत्रह सौ पचास के नीचे रहेगा या फिर सत्रह सौ चालीस के नीचे रखिए। अगर आपको डीपर स्टॉप लॉस रखना है तो आपको इसको बाय करना है अठारह सौ के अराउंड, स्टॉप लॉस रहेगा सत्रह सौ चालीस के नीचे और आपका जो टारगेट रहेगा वो उन्नीस सौ सत्तर उन्नीस सौ अस्सी का रहेगा। मगर ये जो ट्रेड है ये हाई रिस्क है, क्योंकि मार्केट जो है तो गिर रहा है और हम जो है तो लॉन्ग कर रहे हैं, तो इसमें रिस्क ज़्यादा रहता है क्योंकि हम अगेंस्ट the market trend जा रहे हैं, तो इसकी वजह से और वोलेटिलिटी भी बहुत ज़्यादा है मार्केट में। मगर ये स्टॉक थोड़ा सा जो है तो चार्ट वाइज प्राइस वाइज थोड़ा सा रिजिलियंट दिख रहा है, आउट परफॉर्म कर रहा है, तो हो सकता है कि ये मार्केट गिर भी जाए तो भी ये मार्केट के साथ उतना नहीं गिरेगा और मार्केट में जब बाउंस बैक आता है तो ये जो है तो ये अच्छा खासा रैली दे सकता है स्टॉक। तो यहाँ मेरे बुलिश व्यू रहेगा एज पर डेली चार्ट, और हमने वीकली चार्ट पे भी देखा वहाँ भी बुलिश व्यू है मगर हाई रिस्क है। यहाँ स्टॉप लॉस ट्रिगर होने की ज़्यादा संभावना है क्योंकि जो हालात है युद्ध के, तो उसमें अगर कुछ बहुत ही बुरा हो जाता है तो मार्केट जो है तो कोलैप्स हो जाएगा और उसके साथ भी ये स्टॉक जो है तो नीचे गिर सकता है। हाँ, इन्वेस्टर के लिए अपॉर्चुनिटी हो सकती है क्योंकि हम पंद्रह सौ लेवल पे पंद्रह सौ के लेवल पे आते हैं या फिर डीपर लेवल बारह सौ पे आते हैं, तो वो एक वन ऑफ the opportunity होती होगी with a long term view. तो यहाँ जो है तो शॉर्ट टर्म चार्ट पे भी मुझे बुलिश लग रहा है स्टॉक, तो हमारी स्ट्रैटेजी रहेगी अठारह सौ के अराउंड बाय करने का, सत्रह सौ पचास का स्टॉप लॉस या फिर सत्रह सौ चालीस का स्टॉप लॉस, और जो ऊपर टारगेट बनते हैं वो उन्नीस सौ सत्तर उन्नीस सौ अस्सी के टारगेट बनेंगे शॉर्ट टू मीडियम टर्म के लिए। तो हमने यहाँ डेली चार्ट देखा, यहाँ बुलिश व्यू, लॉन्ग कॉल, और जो ऑप्शन ट्रेडर है उनके लिए भी सलाह रहेगी कि अगर आपको ये फ्यूचर के लिए कॉल था, तो अगर आपको रिस्क कम करनी है तो आप जो है तो उन्नीस सौ का कॉल ले सकते हो, उसमें जो है तो डिक्लाइन पे ऐड कीजिए, स्टॉप लॉस सेम। अगर स्पॉट जो है तो सत्रह सौ चालीस पे जाता है तो उस ऑप्शन में से आपको निकल जाना पड़ेगा, जो भी लॉस होगा वो लेकर। अगर ये स्टॉक उन्नीस सौ सत्तर पे जाता है तो मुझे लगता है कि उस ऑप्शन में आपको टू एक्स प्लस गेन देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ हम फोकस करेंगे उन्नीस सौ के कॉल ऑप्शन पे जो मार्च सीरीज का होगा। ये रहा डेली चार्ट का एनालिसिस। तो यहाँ बाय है और अगर आपको ऑप्शन में ट्रेड करना है तो उन्नीस सौ का कॉल पे आपको फोकस करना है, उसको डिप्स पे बाय करना है। वीकली चार्ट पे भी यहाँ हाई रिस्क लॉन्ग कॉल बनता है और मुझे लगता है कि उन्नीस सौ सत्तर उन्नीस सौ अस्सी के लेवल जो है तो आने वाले एक दो हफ्तों में ये स्टॉक दिखा सकता है, क्योंकि यहाँ रिकवरी के ज़्यादा चांसेस दिख रहे हैं। और जो प्राइस पैटर्न है वो बिल्कुल आप देख सकते हो कि ये लो बनाया, फिर से एक हाई बनाया, ये हाई, ये जो लो बनाया ये हायर लो है और हम फिर से जो है तो हायर हाई बनाने की तरफ जा रहे हैं। तो इस बार शायद उन्नीस सौ अस्सी उन्नीस सौ सत्तर का लेवल जो है तो शायद ये स्टॉक क्रॉस कर सकता है, मगर उसको जो हालात है वो सपोर्ट करनी चाहिए। तो इसीलिए आपको स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस के साथ ही ट्रेड करना है। अगर आप ट्रेड ले रहे हो तो स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस के साथ ट्रेड लीजिए, क्योंकि ओवरनाइट चीज़ें जो है तो चेंज हो सकती है। और हम जो है तो सत्रह सौ चालीस के नीचे अगर गए तो वहाँ भी एक अपॉर्चुनिटी बनेगी। अगर सत्रह सौ चालीस के नीचे गए तो वहाँ शॉर्टिंग की अपॉर्चुनिटी बनेगी। वह आप इन एट the money जो पुट ऑप्शन है वो लेकर चल सकते हो सत्रह सौ चालीस या सत्रह सौ पचास का जो भी अवेलेबल होगा। और वह जो टारगेट रहेगा उस सिनेरियो में हमारा पंद्रह सौ पचास से पंद्रह सौ का टारगेट हमें Kotak Mahindra Bank में देखने को मिल सकता है। तो यहाँ दोनों तरफ के ट्रेड बनते हैं, सत्रह सौ चालीस के नीचे बेरिश, सत्रह सौ चालीस के ऊपर जो है तो रिकवरी रैली आ सकती है एज पर वीकली चार्ट। और मंथली चार्ट पे हमने देखा कि यहाँ जो है तो मुझे लगता है कि एक बार हम करेक्शन दिखा सकते हैं पंद्रह सौ के लेवल की तरफ। यहाँ थोड़ा सा जो मंथली चार्ट है वो अभी फ़िलहाल के लिए थोड़ा सा वीक दिखाई दे रहा है और यहाँ लॉन्ग टर्म करेक्शन की ज़्यादा संभावना है और नीचे के सपोर्ट लेवल शायद ये स्टॉक आने वाले कुछ मीडियम टू लॉन्गर टर्म में टेस्ट कर सकता है। तो हमने डेली चार्ट देखा, वीकली चार्ट पे ट्रेड सेटअप देखा और मंथली चार्ट का भी एनालिसिस देखा। तो I hope so कि ये जो एनालिसिस है ये आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर कीजिए। अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अगर आपको मेरे वन सी आर क्लब जो वेल्थ क्रिएशन प्रोग्राम है इक्विटी का उसको ज्वाइन करना है तो उसका डिस्क्रिप्शन आपको जो है तो नीचे मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, तो वहाँ जाकर पढ़िए, वहाँ लिंक को फॉलो कीजिए और वहाँ जाकर आप ज्वाइन भी कर सकते हो। And thank you for watching this video.
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.